अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ chicken chilli की रेसिपी। काफ़ी लोगों का मानना है कि अगर हम chicken chilli घर पे बनाते हैं तो वो अच्छी नहीं बनती है, मतलब बाहर वाला टेस्ट नहीं आता है। तो आपकी ये जो गलतफहमी है आज मैं दूर करने वाली हूँ। हम घर पे ही आसानी से chicken chilli बना सकते हैं और बाहर वाले से ज़्यादा अच्छा टेस्ट घर पे आता है, प्लस हाइजीन के साथ। तो बिना वक्त को ज़ाया किए फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें chicken को मैरिनेट करना है। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो chicken लिया है। इसमें मैंने one teaspoon ginger garlic paste डालना है, वन फोर्थ टी स्पून अजीनोमोटो नमक, वन टीस्पून नमक, ये प्लेन नमक है, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च powder, half teaspoon chilli flakes और एक अंडा डालना है हमें इसमें, one teaspoon vinegar, one teaspoon soya sauce और यहाँ पर मैंने चार चम्मच मैदा लिया है और चार चार चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है कॉर्नफ्लोर और वन टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है और यहाँ पर अच्छी तरीके से ये तमाम चीज़ों को मिलाना है आपस में। तो ये देखिए इस तरीके से मिलाना है। ये सारी चीज़ें आपस में मिल चुकी है। मैंने इसको दो घंटे के लिए रख दिया था, पर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो मिनिमम आप फिफ्टीन मिनट्स रख सकते हो। पर मेरे पास टाइम था तो मैंने दो घंटे के लिए रख दिया था कवर करके। आप चाहे तो फ्रिज में रखो या बाहर रखो, कोई मसला नहीं है। तो दो घंटे बाद देखिए ये मेरा अच्छे से मैरिनेट हो गया है। तो चलिए फटाफट इसको फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें ऑयल डाला है और इसकी जो फ्लेम है ना वो हमें मीडियम पे ही रखनी है। फिर वन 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 हमें यहाँ पर chicken डालना है और इसको ना पाँच से छः मिनट ही लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगता है। पाँच से छः मिनट इनफ है, वो उतने में ही अच्छी तरीके से कुक हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। इसी तरीके से आपको भी कुक करना है। यहाँ देखिए जो chicken है वो अच्छी तरीके से पूरी फ्राई हो चुकी है। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये अंदर का जो टेक्सचर है वो कैसा है। देखिए इस तरीके से है, ये अच्छे से कुक हो चुका है। इसे आप ऐसे भी खाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार की लगती है। यहाँ पर मैंने स्पाइसेस लिए हैं, तो आप इसमें कम ज़्यादा कर सकते हो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे हमें हैंड ग्राइंडर से ग्राइंड करना है ताकि ये दरदरा रहे। अगर हम मिक्सर में करेंगे तो ये पेस्ट बन जाएगा। तो चाइनीज़ आइटम में हम पेस्ट नहीं डालते हैं, दरदरापन ही डालते हैं। तो आपको भी हैंड ग्राइंडर से ग्राइंड करना है। और यहाँ पर मैंने लिया है प्याज, कैप्सिकम। तो प्याज को आपको इस तरीके इस शेप में काटना है और ये जो शिमला मिर्च का वाइट पार्ट रहता है उसको आपको रिमूव कर देना है। और आप चाहे तो इस शेप में काटो, नहीं तो हाँ छोटे शेप में भी आप इसको काट सकते हो। यहाँ पर मैंने स्प्रिंग अनियन लिया है।
ये चाइनीज़ फ़ूड है तो स्प्रिंग अनियन इसमें ज़रूरी रहेगा। तो चलिए फटाफट इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बर्तन में थ्री टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, प्याज और शिमला मिर्च को दो मिनट के लिए बस फ्राई करना है। ज़्यादा कुक नहीं करना है हमें, सिर्फ दो मिनट के लिए इसको कंटिन्यूस स्टर करना है। तो दो मिनट बाद देखिए ये अच्छी तरीके से थोड़ा सोटे हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। फिर उसी बर्तन में हम अदरक, लहसुन, मिर्ची पेस्ट डालेंगे। इसे भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक कि हमारा अदरक लहसुन का कच्चापन ना निकल जाए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे स्प्रिंग अनियन। इसको भी 15 से 20 सेकेंड तक स्टर कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon vinegar, 1.5 tablespoon मतलब कि डेढ़ टेबल स्पून हम ऐड करेंगे सोया सॉस। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1.5 टेबल स्पून चिल्ली सॉस। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे केचप, ये भी 1.5 टेबल स्पून रहेगा। फिर ऐड करना है हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, वन टीस्पून नमक, ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगा। फिर हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे प्याज और शिमला मिर्च, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। फिर हम इसमें chicken भी डाल देंगे और ये तमाम चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से मिला लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर थोड़ा सा ही पानी डाल के ड्राई chicken chilli बना सकते हो, पर मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल ज़्यादा किया है क्योंकि ये ग्रेवी वाला chicken chilli है। तकरीबन मैंने तीन कप यहाँ पर पानी डाला है। इसको अच्छे से मिला लेना है, बॉईल आने देना है इसमें अच्छी तरीके से। इसी स्टेज पे आपको कॉर्नफ्लोर की स्लरी ऐड करनी है। यहाँ पर मैंने फोर टेबल स्पून पानी में टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है और इसको अच्छी तरीके से मिला लिया है। फिर हमें इसे इसमें ऐड करना है। ऐड करने के बाद हमें तुरंत ही इसको स्टर करना है ताकि जो हमारा कॉर्नफ्लोर है वो नीचे जाके बैठ ना जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे शक्कर। वन टीस्पून ही शक्कर डालना है आपने इसमें। उसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये मेरा रेडी हो चुका है। गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पर स्प्रिंग अनियन डाल दिया है ऊपर से। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।